कर दी तो वो जब उत्रे तो नहीं कहीं जो आपने मर्द किये ऑप लिकी है गांiger करें यह इसे तञे आप अंधर कोमरे में आजे वालकम बेक डोगानल जेनल आप पढ़े जाना कि में आद ब्रे절 किया जानेल आप तो ठीड कारना ना किया Lisa presents देखिया सी टौफी अली सरकार ठीक है ते आज जदी एक होर वीडियी एद्दान दी ही लगबग तुसी देख सकते हैं वीडियो में नोल पूरी देख्यो ते तहां जो आपा इजी लिए सचीज नो अंडर्स्टेंड कर सकी है और जड़े बने नवे आगे आपने चानल ते जो सब्सक्राइब आवर चैनल बिकॉज तो उसी सब्सक्राइब करूगे तो अन अलरी उस बात पता लग जुगा कि आपने चैनल ते बहुत सारी आटने वीडियो तो आटने बहुत सारी इंफर्मेशन मिलेगी तो आटने तो आट ता टाइम पास भी वधिया होगा ज़क परी के चांद पे तो अब गया है वो मुस्मियारत के आलात आपको अभी बताते हैं लेकिन अल्ला की किसम आज से डेड़ हजार साल पहले हमारे पास यह आलात मौलवी को फटकार होगी खुदा की कि मौलवी साहम ने भी अपने उस साइंस को छोड़ा हमारी साइंस और फल का रहा है की के लिए रहा है वर्ड नहीं आ रहा है कि रही हिंदी पंजाभी में खुदा है अच्छा अगे दे इंट्रोस्टिंग अड़ो फिकाफी काफी मुस्यल्मानों की बे इत्फाकी और अदमे इत्फाक पर यह सारा साइंस इन्होंने उदलुस के यह सब कुछ हमसे चोरी की गोरे ने गोरे के बाब जानता है साइंस को अच्छा इन्य दे केना मतलब भी नासान वे सिद्धी सिद्धी चुन होती है कि इन्य ने नासान जा हो और साइंटिस्ट रजड़े उन्न ने किताब चोरी किती है साइंस दी इन्य दो ये सब कुछ हमारा था ये सारा ही हमारा था खे कभी अगर मौका मिल गया तो मुसल्मान साइंसदानों की बारे में आपको बता दूंगा कि क्या क्या हुंके कमाला थे आपके इसी सिंद्ध के अंदर एक मॉलवी था उसने अपना सूरज भी बनाया था और चांद भी बनाया और रात को जिस वकल सूरज भुरूब हो जाता था तो वो बटन लगाता था तो उसके सूरज भी तुलू होता था तूरे सिंद मे रोशीन होती था तो आपको सारे मॉलवी था समझन दा मॉक्का चाहिए था एक मैंने मतलों गहरे है कि मॉलवी था हुदा उनने आप दा सूरज आयाना सी बटन अप देशी था सूरज छेप याना सी गुट जोग है कि देख देए हैं कि मॉहम्मद अली मिर्दा साब की कहन देए हैं मिम्रों पर ये वाक्या आपको सुनाएंगे कि धी हजरत उमर को भरे मजमे में सल्मान फार्सी ने खड़े होके कहा कि हजरत आपका कद तो बड़ा लंबा है या आपने कुर्टा लबास कैसे सिल्वा लिए है लाले गदीमत में तो सारों को एक एक चादर मिली थी आपने आपकी एक चादर में तो कपड़े बनते हैं ये आपने कैसे एपना सूट से लवा लिया है जब तक आप ये क्लैरिफकेशन नी देंगे हम आपकी बात ही नहीं सुनेंगे तो अब्डुला बिन उमर ने का कि मैंने अपने हिस्से की चादर अपने वालिद को डिनेट की और लोने लिबास से ये बात की तो अब तुम बात करो तुमारी इतात भी करेंगे क्योंकि लीडर के बारे में कंफर्म हो गया कि दो नमबर नहीं है ये बाते हैं जो मौलबी बियान कर रहा होता है ना जैसे ही वो मिंबर से उतरे ना आप सिर्व उससे पूछने कि हजरत आप की तन हाँ दसच जा रहें ही गाड़ी आपने कैसे रखी वी है तक चलापके इक्राम मुस्लिम कर देगा पांश्या नंंबर है चाहे वो पांश सबहरे बियान करने वाला होगा वो भी आपके इक्राम मुस्लिम कर देगा और उसको करने की जरूत नहीं practice have you यह रेकोएड एक थोड़ा चा पाउज है वो इसलिए है क्योंकि मेनुना एक खुशी होई है कि कले असी नहीं है पुझे बाप बेहने चक्राइच तुझे भी भुसे होई है सई है यार तो तो वाक्या भी वो बियान कर रहा है तो क्या मुझे हाक नहीं है कि मैं पूछ हूँ यह वाक्या इसलिए बियान किया था ना कि तुने यह जो दस किसम के बाडी गार्ड रखे हैं तेरी तरह तो दस हजार है यह बाडी गार्ड एक वक्त का दो किलो गोश खा जाते हैं खर्चा को उन उठा रहा है तो सर उनको पता अच्छा इतना है कि जमीर अंदर से वाज लगाता है सभी मुस्लिए में अधीस है गुनाव हो जो तेरे दिल में खटके और तू इस बात पर आर महसूस करे कि लोग मुतला हो जाएं उनको पता होता है कि अगर मैं यह कैद यह ना कि सर यह जो हार जुम्हे में चंदा होता है यही तो इसी से तो हम यह पाल रहे हैं सारा कुछ तो यह बात करते हैं और ड़ते हैं लोग उसा लिए अच्छा नहीं नहीं देए गए तो सर आप जणे बने आप कैदे कि आपका पैसा लूट के हम सब कुछ कर रहे सचे बने बता दे लड़ते क्यों हैं नराज़गी क्यों करते हैं मुर्जदीन को अशारे क्यों करते हैं बलको मारे सजाद भाई है वो कहते हैं नहीं वो एक एल अदीज की मस्दिद में तक्रीरं है आप बाएर किया है जो आप अंदर देगी कमरे में पर जाटे तक्रीरं करते हों मचमे हैं जो आप अजिवे के मरे आजे थिए उसमें जो श्रीव लग है वो कमरे में इसलिए ने जाते हैं कि ताकि इतने लोग के सामने बेसदिना हो हाँ और जो बन्माज होते हैं वो इसलिए ले जा जाए ताके आपके एक्राम मुस्लिम करें अंदर जाके और आपको ये बताएं कि आंदर स्वाल ना किसी तकी है कि और अब तो मेरे खाल है जब भी कोई मतलब इस तरह का पॉइंट अफ यू उठाता है ना सर आप सिर्व ये बोलें कि या सर ये जो आपने बहारी की बहारी है बहारी तो ये बियान gigantic मुदे होते हैं उनको यह इदिस का रिफरंस दें अच्छी बात है लोगों को एजुकेट किया है कि लोगों किताबों सुनर पढ़ें लेकिन ना एक दिवबंदी आलिम ने किताब लिखी है मनाकिब अभी हनीफा उसके मुकदमे में लिखा है कि दौरे हाजर में हदीस की किताबों के तर्जमे ने गुमराही का दर्वादा खोल दी है अस्तफ़ अस्तफ़ लादो गुली और वो कहता है इसलिए कि पहले जब हम कोई बियान करते थे ना तो हमसे पपलिक नहीं पूछती थी कहा लिखा वाई अब जब हम कोई घलत बात कर देते हैं तो हो कहते हैं यह जब गुमराही का दर्वादा खोल के है कि लोग इनको पूछे ना के लिए होना चाहिए आप कोई को ना पूछे फिर आप ये वाकियात बैना बैन करना चोड़ देंगे अज़र्द उमर ने वो कुर्टा कैसे से लवाया था ये काणिये खत्म करें फिर ये काणिये हैं जिर लोगों को कायल करने और फिर जाने की के लिए आप से कोई पूछ नहीं सकता और आप जितने मर्जी मीठी इंदाद पूछने ये निही उता है तितने साल पहले इतने का लियाता मेरे पास को पजारों तो नहीं है ना बुलेट प्रूफ गाड़ी तो नीचे खड़ी वी है तो मुझे तो कोई इशू नहीं है मैं बता दूँगा कि यह यह मेरा लिविंग स्टेंडर्ड है मेरी जो इनकम है उसके साथ यह मैच करता है उसे नीचे ही है उपर नहीं है इन से जरा पूछें कि तनखाद तो दस हजार है तनखाद बीस हजार है गाड़ी भी रखी है और मदरसे कौने से पहले साइकल पर मदरसे पर आये थे एक साल के बाद मोटर साइकल आ गई चार साल के बाद गाड़ी नीचे आ गई पांच साल के बाद बचों को भी मोटर साइकल ले दी है ने तो सरी यह कौन सा अल्ला का फजल है जो आपके उपर ही है और किसी के उपर नहीं है और पिर उसको अल्ला का फ़दल कह रहे होता है और अगर आब ये बात कर दें इसलिए आप देखे जाते ही पहले कमेटियां तोड़ेंगे चंदा बॉक्स अपने कफ़जे में करेंगे उनके सब मैच ही नहीं करती ही चीजें जो कुछ उनका लिविंग स्टैंडर होता है इसलिए ना मेरे से इनको कोई इस सवाले से खतरा नहीं है क्योंकि मैंने इनके मकाबले पे ना कुछ चंदा बुक लांच की है ना कोई पार्टी लांच की है बलके मैं चंदे खुद देता हूं इनको अल्ला के फदल से जो मौलवी मेरे खिलाफ तक्रीरे करते हैं मैं नमाज पढ़ने जाता हूं उनको भी चंदे दे के आता हूं सही है सो गाइज ऐसी की आई देक वीडियो देखो भी एक दुनिया दी अटाल से चाहिए चाहिए जड़ा मर्जी तरम होवे उस तरम देवेच एदां दे सो कोल्ड बाबे आपनों देखनों मिल जानगे एड़ एदां दे बड़े सारे पोलिटिकल लीडर भी आपनों देखनों मिलनगे ते बाबे वी जड़े मतलब उना जितन खा काट ठीक है बट उना कोल जाइदाद बहुत जाद है जो करप्शन आपने सिस्टम देवेच न यह बहुत कुटी चीज है जी गाईज देखो एदे चाहोन देखो मैं अगे गाल की तीजी एक ते मेनू कही लोग कह रहे सी के इसलाम देवेच एदा नहीं हुंदा लेकिन होनो कोच के वीडियो सामने आ रहे हैं जी देवेच इसलाम देवेच भी मैंनों देखो नहीं मिला के बहुत सारे एदादे टोंगी बाबे है टोंगी मौलवी है जड़े मनकड अंतकलना तरमनाल जोड़के लोकानों बेफकूफ बनाया जा रहे है ते एह चीज सेम हिंदुआजम विच भी है सिक्षेम विच है क्रिस्चैन्टी विच भी है क्योंकि आपने इतियास जड़े है कोई साधा सिक्ष्यश इतियास है 500 साल पराना ठीक है तुसी इसलाम दिगाल करो 1500 साल ठीक है जा उस तो पहला भी देखो काफी साल पराना तज़ों एह इना साल प्राणा इते आसा ना ता जदो एदने मौलवी, बाबे, पंडत, ओ जदो बैंदी अना गल्ला करना ता फिर उना नो पता है सानुगडा किसे नो पुछना ओ फिर जो उना ते देल चोंदा हो चीज़ां बना आपना के ते चलो जी करी जान दे आगे पेश पर गालता होत्ते बादी है कि तुसी कोश्चन पुच rhण कियो प्लाइल है कियों होया कियों होया किते होया जो टुसी कोमक्रण मारगे करोंगे आए हुजे बाबे आगे producción पहना है अज एक मुसलमान आम मुऊन सुन रहा हैकि मुसलिम स्कॉलर दे मुऊन सुन रहे है लेकिन सेम जीजह मैं सि लीडर है ते हिंदुजम विच भी है लाइक होने जिवें हो हिंदुजम विच बनाया वे है चलो मैं थी जेकर कमेंट करता है किसे दीपावना हर्ट हो सकती है लेकिन गलता हो यह ना के बढ़ियां सारी हैं जो मिथ्यास मतलगे मिक्स किता गया जो गल गलता है जो में इदर एखे गह रहे है कि उन्हाने आप दा सूरज दे चान नी बनाया थी एक मौलवी ने एक इंसान ने सूरज दे बनाया थी ठीक हो तो को लेनी थाकत सी ते हिंदुजम विच चाहा है कि जो हनुमान जी सी ओनाने सूरजी खाले है होना कई जाने हो सकता है मेरी यह सगालते मेरा वरोध करने लेकिन कई सारे मैं तो उन्हों एदना दिया example देख सकता है जेकर तो सी कोई बंदा comment करोंगे कि जड़ियां एहे सब गलना है एह जड़ियां में थहासिक स्टोरियां बना यांगी है एक खोद जड़े हिंदू तरम दे लोग का हिंदू तरम दे स्कॉलर्ज इना चीज जानू डिनाए कर दे सिखेंसे विच भी एदन दियां काफी सारी यां चीज जान हैगी है तो जन्नानू मतलब गेक अधियां गल्ला जो तो आड़ियां ते आसिक कताबा होना ते खरियां उतर रही है यह मानकर अंतिया आप दिवावा कराओं दे ले ही एसब जीज जान हो रही है तो इदने विडियो देखा करो शेयर कर रहा करो एक जागरुकता फैल दी है ठीक है ते नाले बंदे नो नौलेज हों दी है अगे बंदा इंफर्मेशन गेन करता है जो कोई गालबात में तो गल्द कही गई है तो इनो कमेंट करके और जरूर करें तो जो कोई वदिया गाल लग गिया तो एप्रिशेट भी कर रहा करो गाल गेंके करें तो एक तो आड़ लाइक है ना उस लाइक नाल यूट्यूब सिस्टम है कि जेकर तो उसी लाइक करती हों चंघ कमेंट करती हों ता है यूट्यूब भी वीडियो नो पुश करता है जात तो जात लोग कान दाग वीडियो पाहुच दिया है recommend हों दिए so like जुरूर करो comment करो चैनल सब्सक्राब करो और वीडियो से लिए मेल दें किसे और वीडियो सेथ शिर्यकाल